तू ही अब, तू ही तब, तू ही कल तक है, तू ही तो फलक है, तू ही तेरा लक है, है, है। इस पल में जियो, वक्त को जाने ना दो, अब दिल में जो आग है उसे बढ़ जाने दो। तेरी शान की पहचान हो, कुछ ऐसा कर दिखाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना।
आज हम बात कुछ करने जा रहे हैं, कुछ पिछले हफ्ते भी कुछ चर्चा हुई सक्सेस के बारे में। इस हफ्ते हम बात ये करेंगे कि सक्सेस के लिए कितना perseverance होना कितना ज़रूरी है, दृढ़ निश्चय होना कितना आवश्यक है, या केवल अपना विजन और गोल सेट कर लेने से ही सक्सेस मिल सकेगी। आप में से कौन कौन समझते हैं कि you have very determination, perseverance, और उसके लिए आप क्या करते हैं बताइए, अपना कुछ उदाहरण दीजिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि केवल युवराज और मैरी कॉम की कहानी ही सुने, हमको अपनी कहानियाँ भी बनानी है।
I believe uh, one of the biggest purpose of anyone's life is to conquer fear. So we are born with a lot of fear, right? We are afraid of everything. That conquering fear is an objective, major objective of life, positive fears. And of course, ensuring that you conquer them requires perseverance.
Very good. Conquering fear requires perseverance. Very right.
It's the story of uh, Odysseus, not mine, but I would like to tell that. Odysseus, the great uh, warrior, one of the warrior, uh, written by Homer, of course. So when he went to fight uh, in the war of Troy, where uh, I think every uh, warrior uh, died or uh, didn't came back home. But he was the one who pers- uh, who believed that his journey, ha- that he has to return to his uh, uh, homeland, Ithaca, and he, and he per- uh, perseverant that. There is a uh, line which goes like this: to strive, to seek, to find, but not to yield.
Very good.
So I think that is what uh, describes what perseverance for me is.
Very good. Thank you.
सो, कहा किसी ने कि अभ्यास करते करते मति मूढ़ भी आदमी जो है वो बड़ा सजग और सुजान बन जाता है। करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, और रस्सी आवत जात ही सिल पर करत निशान। तो ये perseverance ही है कि वो एकदम जूट की बनी हुई रस्सी भी एक पत्थर के अंदर पूरा धार बना देती, निशान बना देती। और मैं ये मानता हूँ कि ये हमारा एक प्रकार से नेचुरल बिहेवियर है ह्यूमन बीइंग्स का, to be perseverance, to be to be determined, to be at it, कि मुझे जो चाहिए तो चाहिए। हम और आप सब अपने बचपन से गुजरे हैं। बाल हट की बात सुनी है आपने? बच्चा जब हट कर लेता है कि मुझे ये चाहिए तो चाहिए ही, वो भी एक प्रकार की perseverance ही है। वो लेके ही चुप होता है। और उस बच्चे से अगर हम सीख लें थोड़ा सा तो ज़िंदगी में सब कुछ ठीक हो जाए। और सक्सेस जो है वो एक प्रकार से सक्सेस और फेल्योर के बीच की अगर कोई एक कड़ी है अगर, तो ये perseverance है। जहाँ पे अगर perseverance नहीं है तो सक्सेस नहीं मिलेगी, हम फेल हो जाएंगे। अगर पूरा determination से लगे रहेंगे तो सक्सेस मिल जाएगी। कोई बहुत लंबा चौड़ा अंतर और इस बात के अंदर नहीं है। तो क्या आपके सवाल इसके बारे में कोई आपके प्रश्न है?
Sir, I want to know how can you control your negative thoughts? Success is one thing, but uh, you, I don't know how can I control my negative things and how can I control, how can I not think about failure?
ये बड़े अच्छा सवाल आपने पूछा। पहले जो आपसे पहले साहब ने इन्होंने बताया फियर, फियर को दूर करने के लिए perseverance चाहिए। नेगेटिव थॉट्स कब आती हैं? जब आप अपना प्रेजेंट को छोड़ के फ्यूचर की बात सोचने लगते हैं या प्रेजेंट में से हटके पास्ट की बात में चले जाते हैं, तो आपको थॉट्स आने लगती हैं कि अरे मैं फेल हो गई तो, मैं अगर पास नहीं हुआ अपना एग्ज़ाम में तो, नेगेटिव थिंकिंग उस वक्त शुरू हो जाती है। उसका एक पहला बीज पड़ता है कि अगर मैं फेल हो गई तो क्या करूँगी।
और उसके बाद से आपका सो ध्यान में आता है कि मैं फेल हो गई हूँ, घर में मेरे डैडी ने मेरे को बहुत गुस्सा किया और ये किया वो किया, और उसने उन्होंने कहा कि अच्छा तू तो जल्दी से शादी कर ले, बस तेरा शादी करने वाला हूँ अभी। वो उन्होंने मेरी गलत लड़के से शादी कर दी, वहाँ जाके मेरी life became hell and blah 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 blah, पता नहीं क्या क्या सोच आने लगेगी, नेगेटिव थॉट। एक बार आपने नेगेटिव जहाँ पे सोच लिया वहाँ पे वो नेगेटिविटी हो चाहे फियर हो, it multiplies like anything. और जो कोई चीज़ नहीं हुई है हमारे साथ वो हम मानने लगते हैं कि ये हमारे साथ हो गया, जो मेरे साथ बुरा होना था वो हो गया, इसलिए नेगेटिव थॉट्स आती हैं। अगर आप प्रेजेंट में रहेंगे, प्रेजेंट में रहेंगे और आप अपने आप को ये कहेंगे मेरे को फेल्योर नाम की चीज़ पता ही नहीं है, क्योंकि मैं फेल्योर एक्सेप्ट जब तक नहीं करूं तो फेल्योर है ही नहीं लाइफ में। जब ये सोचने लगेंगे तो फेल्योर नहीं, और फेल्योर नहीं है तो फिर डरना किस बात का, और फिर नेगेटिव थॉट क्यों आना चाहिए? अगर कुछ मेरे साथ गलत हुआ, खुदा न खास्ता, मेरे में ताकत है, मेरे में हिम्मत है, मैं उसको फेस करूंगी, मैं उसको फेस करूंगा। और वो perseverance से आता है। perseverance कहाँ से आती है? determination से आती है। determination कहाँ से आती है? जब आप अपना कुछ विजन तय करते हैं कि ये मुझे करना है, ये मुझे अचीव करना है, उससे आपको determination होती है, तो नेगेटिव थॉट्स नहीं आएंगे।
मैं एक सोशल वर्क करना चाहती हूँ, बट मैं ये सोच रही हूँ कि जब मेरे एग्ज़ाम्स हो जाएंगे मैं उनके बाद वो काम करूँगी। मतलब मैंने एक एन जी ओ से बात भी करी, उन्होंने मुझसे बोला कि हम we will look for it. तो दृढ़ निश्चय क्या है मेरा, ये सोचना कि मैं उसको बाद में करूँगी या ये सोचना कि मैं अभी करूँगी उसको?
देखिए, इसका जवाब ये है कि आप अपनी कैपेसिटी बढ़ाइए। और कैपेसिटी कैसे बढ़ेगी? अगेन perseverance से। आपने अपने आप को लगता है कि मैं फिर करूंगी पढ़ाई पूरी करके, वो क्यों थॉट आता है आपको? क्योंकि आपको लगता है कि यार पढ़ाई के साथ साथ मैं ये नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि पढ़ाई का बर्डन मेरे पास ज़्यादा है, पढ़ाई करूंगी तो उससे भी रह जाऊंगी और ये सोशल वर्क करूंगी तो ये भी नहीं कर पाऊंगी। Increase your capacity, increase your perseverance. अब आपने वो फिल्म देखी होगी ना सुल्तान में, वो बाद, बाद में वो कैसे उसकी कैपेसिटी बिल्ड करता है वापस, वो वो उसको उसका दौ, दौड़ने की हिम्मत नहीं करता और नहीं करता, फिर भी वो उसको मारता है, भगाता है और वापस वो एकदम बनता है, वापस सुल्तान बनता है। तो यही है, आप अगर आज हम अपने दिमाग का अगर इस्तेमाल सोचें, केवल पाँच प्रतिशत इस्तेमाल करते हैं अपने दिमाग का। जो सक्सेसफुल लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ, कई तो ऐसे लोग हैं जो दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते तो ठीक है, वो मस्त हैं, हाँ, ना हिसाब कहो तो ना टोटा पवे, पंजाबी में कहावत है, हाँ, या not knowing anything is a bliss.
तो वो उन लोगों के लिए है, लेकिन आपका दिमाग का इस्तेमाल आप केवल पाँच परसेंट ही करती हैं, तो कैपेसिटी इंक्रीज करिए अपनी, दोनों चीज़ साथ करिए। आपने कहा बाद में करूँगा, वो बाद कभी नहीं आएगा।